Hello everyone, welcome back to this my channel double R families में। आज मैं आपके सामने लेके आ चुकी हूँ ALPS goodness की rosemary water की फुल रिव्यू लेके। तो मैंने पर्सनली इसको बहुत टाइम तक यूज़ किया है एंड आपके सामने फिर जाके इसकी हॉनेस्ट रिव्यू लेके आई हूँ। तो पहले आपको ऐसे पैकेजिंग में आपको ये रिसीव होता है, बहुत ही ईजीली आपको लॉक एंड ओपन करने की जो बहुत ही अच्छा आपको यहाँ पे लॉकिंग दिया गया है। एंड इसका एमआरपी मैं आपको दिखा देती हूँ। इसका M R P two hundred and twenty five rupees है, आपको शो हो रहा होगा मेंशन, आप देख ही सकते हो। पर्पल, फ्लिपकार्ट एंड बहुत सारे अनदर वेबसाइट में आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। अगर आपको बाई करना है तो आप डेफिनेटली बाई करो। ये वाला जो प्रोडक्ट है ये बहुत ही अच्छा है। मैंने ये पर्पल में बाई किया था, बाय ऑन गेट ऑन में ये बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में मुझे मिल गया था ये ALPS goodness की rosemary water. एंड ये पैराबेन फ्री है एंड ये सिलिकॉन फ्री है, तो ये बहुत ही अच्छा अपनी हेयर के लिए। तो आपको इसे यूज़ कैसे करना है, हफ्ते में आप दो से तीन बार आप इसको यूज़ ज़रूर कर सकते हो अपनी हेयर पे। एंड बहुत ही जेंटली आपको जहाँ से हेयर ग्रो होना स्टार्ट होता है वहीं उसी पॉइंट में आपको इसको देना है एंड मसाज करना है अपनी हेयर में। बहुत ही अच्छा आपके लिए, आपके हेयर के लिए होती है। आपका जो डैंड्रफ होते हैं वो क्लीन हो जाता है, आपका जो हेयर फॉल जो है वो कम हो जाता है। ये बहुत ही इसलिए बहुत अच्छा लगा। मैंने ये पर्सनली बहुत टाइम तक यूज़ कर रही हूँ एंड मेरे हेयर फॉल बहुत कम हो गए, मैं डैंड्रफ भी मैंने पहले से बहुत कम लग रहा है। एंड मेरे आप अगर इसको ज़्यादा यूज़ करोगे कि मैं पहले दिन से ही ज़्यादा यूज़ करूँ तो ना करें, क्योंकि मेरी एक्सपीरियंस है कि अगर आप इसको ज़्यादा ज़्यादा यूज़ करोगे, ज़्यादा ज़्यादा आप हेयर पे लगाओगे, तो मैंने हफ्ते में इसको रोज़ लगाती थी तब मेरे हेयर बहुत सा ड्राई होने लगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी हफ्ते में तीन या चार दिन ही लगाओ, ये बहुत ही इसलिए अच्छा रहता है। एंड इसको यूज़ करने के टाइम आप हेयर ऑयलिंग ना छोड़ें। हेयर ऑयलिंग मेन होता है आपके हेयर फॉल के लिए। आप हेयर फॉल रोकने के लिए, आपके हेयर के लिए हेयर ऑयलिंग भी बहुत ही मेंटेन रखता है आपके हेयर के लिए। तो जो भी आप ऑयल यूज़ करते हो आप वो यूज़ करो एंड ये स्प्रे यूज़ करो, rosemary water use करो, तो आपके जो हेयर की जो ग्रो है आप वन सेवन वीक माने सेवन डेज़ में आप देख सकते हो। तो बहुत ही अच्छा है। अगर आपको इसको बाय करना है तो आप डेफिनेटली बाय करो। एंड ये स्प्रे जो है आपको दिखा देती हूँ, एकदम वाटर टाइप है। इसको मैं अपने हैंड पे आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो पूरा ही एकदम वाटर टाइप है, कोई चिपचिपा सा नहीं है, एकदम ऑयल की तरह नहीं है, एकदम पानी जैसा है।